Hello student, welcome to the Brain Sharp classes. आज अपन पढ़ेंगे क्लास एट की मैथ्स, चैप्टर नंबर नाइन है अपने पास में और एक्सरसाइज है 9.3। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर वन में आपसे बोला है carry out the multiplication of the expression in each of the following pairs, यानी कि इनका अपने को क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है, प्रोडक्ट फाइंड आउट करना है। तो क्या करेंगे, जो मोनोमियल है उसको अपन बाहर लिख देंगे और जो बाइनोमियल है यानी कि जिसमें टू टर्म्स है उसको अपन ब्रैकेट के अंदर लिख देंगे। ठीक है, अब क्या करना है, वन बाय वन मल्टीप्लाई करना है। तो फोर पी को जब क्यू से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा, फोर पी क्यू, क्योंकि यहाँ पर प्लस का साइन है, यहाँ पर भी प्लस का साइन है, तो प्लस यानी कि लिखने की जरूरत नहीं है। फोर और यहाँ वन है तो फोर वन जा फोर और पी इंटू क्यू कितना हो जाएगा, पी क्यू। इसी तरीके से जब इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे कितना हो जाएगा, फोर पी आर। ठीक है, सेकेंड है अपने पास में A B comma A minus B. ठीक है, तो इसको कैसे लिखेंगे अपन, ए बी उसके बाद में ए माइनस बी। अब वन बाई वन मल्टीप्लाई कर देंगे तो ए बी को जब ए से मल्टीप्लाई करेंगे तो पावर कितनी हो जाएगी, ए की पावर टू, ए की पावर टू और बी हो जाएगा। फिर जब ए बी को माइनस बी से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस का ए और बी की पावर कितनी हो जाएगी, टू। ये आ जाएगा इसका आंसर। थर्ड क्वेश्चन है इसका, तो जो बाइनोमियल है उसको अपन ब्रैकेट में लिखेंगे और जो मोनोमियल है उसको अपन स्टार्टिंग में लिख देंगे। तो यहाँ से लिखेंगे seven A square B square और ए प्लस बी। ठीक है, अब वन बाई वन मल्टीप्लाई करते हैं तो seven A square B square को जब ए से मल्टीप्लाई करेंगे तो ए की पावर थ्री हो जाएगी। तो यहाँ लिखेंगे अपन seven A cube B square, B की पावर ए दिस रहेगी। फिर जब वापस अपन इसको बी से मल्टीप्लाई करेंगे तो इस बार बी की पावर इंक्रीज हो जाएगी, मतलब बी स्क्वायर से बी क्यूब में कन्वर्ट हो जाएगा, क्योंकि एक पावर क्या हो गई एक्स्ट्रा। फोर्थ है इसका, तो सबसे पहले फोर ए को अपन लिख देंगे बाहर क्योंकि ये मोनोमियल है, और जो बाइनोमियल है उसको अपन ब्रैकेट में लिख देंगे। ठीक है, मल्टीप्लाई करते हैं, फोर ए को ए स्क्वायर से मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर ए की power three minus four nine जा होता है अपने पास में थर्टी सिक्स और वापस आ जाएगा ए, थर्टी सिक्स ए। इसके बाद इसका फिफ्थ पार्ट है P Q plus Q R plus R P को किससे मल्टीप्लाई करना है, जीरो से। और अगर अपन किसी भी वैल्यू को जीरो से मल्टीप्लाई करते हैं तो उसका आंसर कितना होता है, जीरो। यानी कि यहाँ लिख देंगे P Q plus Q R plus R P. ठीक है, और ब्रैकेट के बाहर क्या लिख दिया अपन ने, जीरो से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, तो इसका टोटल जो आंसर है वो आ जाएगा जीरो। नेक्स्ट है इसका second question, complete the table. Table को कंप्लीट करना है। इसके अंदर अपने को फर्स्ट और सेकंड एक्सप्रेशन दे रखे हैं। ठीक है, इनको क्या करना है, प्रोडक्ट फाइंड आउट करना है। तो यहाँ पर मैंने फर्स्ट और सेकंड लिख दिया। इसके बाद में इसका प्रोडक्ट फाइंड आउट करना है, तो मोनोमियल को अपन लिखेंगे बाहर और जो बाइनोमियल या ट्राइनोमियल है उसको लिख देंगे अपन ब्रैकेट में। अब वन बाई वन सभी से मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या हो जाएगा, ए को इससे मल्टीप्लाई करेंगे क्या आ जाएगा, ए बी। फिर इससे मल्टीप्लाई कर चुके हैं अपन, इससे मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या आ जाएगा, प्लस ए सी। फिर इससे मल्टीप्लाई करेंगे क्या आ जाएगा, प्लस ए डी, यानी कि फर्स्ट का आंसर आ जाएगा ये। ठीक है, सेकंड है अपने पास में X plus y minus five और इसका सेकंड एक्सप्रेशन है फाइव एक्स वाई। तो ये मोनोमियल है और ये ट्राइनोमियल है क्योंकि इसमें थ्री टर्म्स हैं। तो ट्राइनोमियल को लिखेंगे अपन ब्रैकेट में और मोनोमियल को अपन लिखेंगे बाहर, x plus y minus five. अब वन बाई वन सभी से मल्टीप्लाई कर देते हैं इसको। तो फाइव एक्स वाई को जब एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे कितना हो जाएगा, फाइव एक्स स्क्वायर वाई, ठीक है। फाइव एक्स वाई को जब वाई से मल्टीप्लाई करेंगे तो फाइव एक्स वाई स्क्वायर हो जाएगा और फाइव एक्स वाई को जब माइनस फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे कितना हो जाएगा, minus twenty five x y. ये आ जाएगा इसका सेकंड का आंसर। इसी का थर्ड क्वेश्चन है, इसके अंदर फर्स्ट तो है पी और जो सेकंड है वो है six P square minus seven P plus five, ठीक है। मल्टीप्लाई करते हैं इसको अब, तो सबसे पहले ब्रैकेट की फॉर्म लिख लेंगे इसको, six P square minus seven P plus five, one by one सभी से मल्टीप्लाई करेंगे इसको। तो मल्टीप्लाई में बेस सेम होते हैं तो पावर एड हो जाती है, यानी यहाँ से क्या लिख देंगे, इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्स पी की पावर थ्री, पावर टू है पावर वन है, पावर थ्री हो जाएगी। फिर जब इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे सेकंड वैल्यू से, फर्स्ट से अपन मल्टीप्लाई कर चुके हैं, फिर सेकंड से, उसके बाद फिर थर्ड से, तो सेकंड से मल्टीप्लाई करेंगे कितना जाएगा, minus seven P square, P की पावर वन वहाँ पर है और पी की पावर वन यहाँ पर है, टोटल पावर हो जाएगी पी, सॉरी पी स्क्वायर। इसको जब इससे मल्टीप्लाई करेंगे लास्ट वाली वैल्यू से तो कितना जाएगा, फाइव पी आ जाएगा नॉर्मल, ठीक है। इसका फोर्थ है, fourth part, four P square Q square comma P square minus Q square. तो इसको सबसे पहले ब्रैकेट के फॉर्म में लिख लेंगे, four P square Q square, bracket में लिखेंगे अपन P square minus Q square. अब मल्टीप्लाई करते हैं इसको, तो four P square Q square, जब पी स्क्वायर से मल्टीप्लाई होगा तो क्या बन जाएगा, फोर पी की पावर फोर क्यू की पावर टू, क्योंकि यहाँ पर पी की पावर टू ऑलरेडी थी और पी की पावर टू से और मल्टीप्लाई कर दिया अपन ने, तो पी की पावर कितनी हो जाएगी अपने पास में टोटल फोर, ठीक है। इसी तरीके से अपने पास में यहाँ पर क्यू स्क्वायर है और इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस फोर पी स्क्वायर और क्यू की पावर कितनी हो जाएगी अपने पास में फोर, ठीक है। यानी कि मल्टीप्लाई में बेस सेम होती है तो पावर एड हो जाती है। और इसका फिफ्थ पार्ट है, तो इसमें लिखा हुआ है ए बी सी, ठीक है। तो मैं इसको डायरेक्ट लिख रहा हूँ ए बी सी और ब्रैकेट में लिख रहा हूँ A plus B plus C, इसका आंसर लिखते हैं, ठीक है। तो कॉमा लिखा हुआ था, मैंने डायरेक्ट लिख दिया इसको। ए बी सी जो है इसको ए से मल्टीप्लाई करेंगे तो इसका आंसर आ जाएगा A square B into C. फिर वापस जब बी से मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा A B square into C plus जब सी से मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा A B into C square. ये आ जाएगा इसका राइट आंसर।
नेक्स्ट इसका question number three find the product product find out करना है, ठीक है? तो देखो साइन जो है साइन से मल्टीप्लाई होगा और डिजिट जो है डिजिट से मल्टीप्लाई होगी और वेरिएबल जो है वेरिएबल से मल्टीप्लाई होकर पावर ऐड कर लेगा या फिर अगर डिवाइड में होगा तो सब्ट्रैक्ट हो जाएगी पावर मल्टीप्लाई में होगा तो ऐड हो जाएगी। तो यहाँ पर लिखा हुआ है वन यहाँ लिखा हुआ है टू यहाँ लिखा हुआ है फोर यानी कि वन टू ज़ा टू टू फोर ज़ा एट तो आंसर आ जाएगा इसका एट उसके बाद ए की पावर तीनों किसमें है? मल्टीप्लाई में बेस सेम है पावर क्या हो जाएगी? एट ट्वेंटी सिक्स ट्वेंटी टू और ये है अपने पास में टू ठीक है? तो ये हो जाएगा ट्वेंटी सिक्स ट्वेंटी टू और ये टू ये तीनों एड हो जाएँगे। इसका आंसर आ जाएगा six seven eight nine ten carry one two two जा फोर और वन फाइव यानी कि ए की पावर आ जाएगी इसमें फिफ्टी ठीक है? इसी तरीके से इसको करते हैं सोल्व तो यहाँ पर सबसे पहले प्लस का साइन है, यहाँ पर माइनस का साइन है, ठीक है? तो अपन लिख देंगे माइनस फिर इसको लिखेंगे अपन टू बाई थ्री मल्टीप्लाई यहाँ लिखेंगे अपन नाइन बाई टेन इसको इस तरीके से इसलिए लिखा है क्योंकि अपन इसको कैंसिल आउट कर देंगे। X की पावर वन है, x की पावर टू है तो x की पावर कितनी हो गई टोटल थ्री y की पावर वन y की पावर टू तो y की पावर हो जाएगी अपने पास में थ्री ठीक है? अब थ्री से नाइन को कैंसिल आउट किया थ्री टाइम टू से फाइव को कैंसिल आउट किया टेन को कैंसिल आउट किया फाइव टाइम ठीक है? टू से टेन को कैंसिल आउट किया कितने टाइम फाइव टाइम तो यहाँ से अपने पास बचा माइनस थ्री अपॉन फाइव इसको लिखेंगे minus three upon five x की पावर थ्री वाई की पावर थ्री यानी कि एक्स क्यूब वाई क्यूब ये जगह इसका आंसर। इसका थर्ड पार्ट है तो इसमें भी वही सेम प्रोसेस सबसे पहले जो नंबर्स हैं, उसको तो अपन अलग लिख लेते हैं, ताकि इनको अपन कैंसिल कर सकें। जो वेरिएबल है, अगर उनकी पावर जो है, उसको अपन ऐड कर लेंगे। तो p की पावर थ्री और p की पावर वन मल्टीप्लाई में तो ऐड हो जाएगी तो p की पावर कितनी हो जाएगी टोटल फोर और q की पावर भी कितनी हो जाएगी अपने पास में? फोर क्योंकि q की पावर थ्री यहाँ पर है और वन पावर यहाँ है तो टोटल हो गई फोर। थ्री से इसको कैंसिल आउट करेंगे टू टाइम ठीक है? और फाइव से इसको कैंसिल आउट करेंगे टू टाइम। क्लियर है यहाँ तक? इसको मल्टीप्लाई कर लेंगे तो minus two multiply two minus four P की पावर फोर क्यू की पावर फोर ये जगह इसका आंसर। और इसका फोर्थ पार्ट है, इसमें अपने पास में डिजिट नहीं है बट वेरिएबल है। और वेरिएबल जो है वो एक जैसे वेरिएबल है, यानी कि लाइक वेरिएबल है मल्टीप्लाई में है तो पावर क्या हो जाएगी? एड यहाँ पर है पावर वन यहाँ पावर टू है, यहाँ पावर थ्री और यहाँ पे पावर फोर तो फोर प्लस थ्री कितना हो गया? सेवन सेवन प्लस टू कितना हो गया? नाइन और नाइन प्लस वन कितना हो गया? टेन यानी कि इसका आंसर आ जाएगा एक्स की पावर टेन सभी को अपन ने ऐड कर दिया। Four plus three seven eight nine और वन टेन एक्स की पावर आ जाएगी टेन। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर सिंप्लीफाई इसको सिंप्लीफाई करना है और इसकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है कहाँ पर? X is equal to three और x is equal to one by two पर। तो सबसे पहले अपन इसको सोल्व करेंगे। क्या लिखेंगे यहाँ से? Three x multiply four x minus five plus three इसका ब्रैकेट ओपन करते हैं, यानी कि इसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं। तो यहाँ से थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व एक्स की पावर हो जाएगी two power one power one two power हो गई। यहाँ से इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस थ्री फाइव जा फिफ्टीन और एक्स आ जाएगा साथ में और प्लस थ्री। अब इसमें अपन ढूंढेंगे लाइक टर्म, तो इसमें लाइक टर्म नहीं है, ठीक है। मल्टीप्लाई यहीं तक करना है क्योंकि ब्रैकेट यहाँ तक है अपने पास, तो पहले इसको इससे मल्टीप्लाई करना है, उसके बाद इसको इससे मल्टीप्लाई करना है, ये जिदिस आ जाएगा। इसमें लाइक टर्म नहीं है, ठीक है। तो अपन क्या करेंगे, वैल्यूज फाइंड आउट करेंगे x is equal to three के लिए। तो फर्स्ट अपन लिखेंगे पुट एक्स इक्वल थ्री, इस इक्वेशन में एक्स के प्लेस पे थ्री पुट करना है, इस पूरी इक्वेशन में करते हैं पुट। तो यहाँ से ट्वेल्व एक्स की पावर थ्री, एक्स की पावर लिखना है टू, तो यहाँ पे थ्री की पावर कितनी हो जाएगी two minus fifteen into x यानी कि थ्री, ठीक है, और प्लस थ्री लिख दिया एज दिस. जहाँ पर एक्स लिखा हुआ था वहाँ पर क्या लिख दिया अपन ने, थ्री लिख दिया, जितनी पावर थी उतनी पावर वापस लगा दी। अब इसको सोल्व करते हैं तो थ्री की पावर टू हो जाएगा अपने पास में नाइन, ठीक है ना, three into three nine minus इसको अपन मल्टीप्लाई कर लेंगे, ये हो जाएगा फोर्टी फाइव और प्लस थ्री। सोल्व करते हैं इसको, नाइन टू ज़ा एटीन, कैरी आ जाएगा वन, नाइन वन ज़ा नाइन और वन टेन, यानी कि इसका आंसर आ जाएगा मल्टीप्लाई करने पे one hundred eight minus forty five और प्लस थ्री। अब वन हंड्रेड एट में से फोर्टी फाइव को तो माइनस करना है और थ्री को ऐड करना है, तो अपन इसको ऐसे लिख देंगे, वन हंड्रेड एट में से फोर्टी फाइव को माइनस कर लेते हैं पहले, ये one hundred eight minus forty five, तो एट में से फाइव को सब्ट्रैक्ट करेंगे थ्री आ जाएगा, और यहाँ पे हो गया अपने पास टेन और यहाँ हो जाएगा जीरो। टेन में से फोर को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो सिक्स, यानी कि इसका आंसर आ जाएगा सिक्सटी थ्री, ठीक है, इन दोनों की वैल्यू का, और प्लस थ्री एच डी से अभी, तो टोटल आंसर आएगा अपने पास में सिक्सटी सिक्स, ठीक है। अब इसी तरीके से इसका जो सेकंड पार्ट था x is equal to one by two के लिए भी सोल्व करना है, तो इस पूरी इक्वेशन में अब क्या करेंगे अपन वन बाई टू पुट कर देंगे, तो यहाँ लिखेंगे अपन put x is equal to one by two, तो यहाँ लिखेंगे सबसे पहले ट्वेल्व ब्रैकेट में वन बाई टू उसका स्क्वायर, क्योंकि पावर कितनी है अपने पास में टू है, माइनस फिफ्टीन और वन बाई टू और प्लस थ्री आ जाएगा एज दिस लास्ट वाला, ठीक है। सॉल्व करते हैं तो ट्वेल्व वन बाई टू का होल स्क्वायर है तो इसका आंसर आ जाएगा वन बाई फोर, टू की पावर टू कितनी होती है फोर, इसको सोल्व करेंगे तो इसका आंसर आएगा माइनस फिफ्टीन अपॉन टू और प्लस थ्री, फोर थ्री जा ट्वेल्व, तो इसको लिखेंगे अपन three minus fifteen upon two plus three divided by one लिख देते हैं और इसका एलसीएम लेंगे अब, तो एलसीएम कितना आएगा इसका, एलसीएम आ जाएगा टू, वन की टेबल में टू आता है टू टाइम, ठीक है, और टू को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा सिक्स माइनस यहाँ पे आ जाएगा फिफ्टीन और यहाँ से आ जाएगा ये सिक्स, तो सिक्स और सिक्स हो गया अपने पास twelve, twelve minus fifteen upon two, तो इसका आंसर आ जाएगा माइनस थ्री बाई टू।
एक आंसर ये है और एक आंसर ये हो जाएगा। क्लियर है यहाँ तक? इसी का सेकंड पार्ट है अपने पास में, इसको सिंप्लीफाई करना है और उसके बाद में तीन वैल्यूज कैलकुलेट करनी है ए is equal to zero के लिए, A is equal to one के लिए और A is equal to minus one के लिए। तो सबसे पहले अपन इसको मल्टीप्लाई कर लेंगे, ए को इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा ए की पावर थ्री, फिर यहाँ से मल्टीप्लाई करेंगे तो ए स्क्वायर, क्योंकि यहाँ पर वन पावर है, यहाँ वन पावर है तो टू पावर हो जाएगी। ए को जब वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा ए और प्लस फाइव आ जाएगा एज this, ठीक है। अब इसके बाद में लाइक टर्म्स नहीं है, मतलब वेरिएबल तो सेम है बट उनकी पावर सेम नहीं है। जहाँ पे भी पावर और वेरिएबल दोनों सेम होते हैं उसको अपन लाइक टर्म बोलते हैं, और लाइक टर्म को आपस में अपन एड या सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं, ठीक है, अकॉर्डिंग टू साइन। तो यहाँ पर अपने को सबसे पहले कैलकुलेट करना है A is equal to zero के लिए। तो फर्स्ट अपन पुट करेंगे, पुट ए इक्वल जीरो, ए की वैल्यू जीरो पुट करेंगे यहाँ पर, तो ये आ जाएगा जीरो की पावर थ्री, यहाँ से आ जाएगा जीरो की पावर टू और यहाँ पे आ जाएगा जीरो और प्लस फाइव। तो ये तीनों तो गए जीरो, टोटल आंसर कितना आ जाएगा इसका फाइव, ठीक है। उसके बाद में सेकंड वैल्यू पुट करनी है अपने को A is equal to one, तो यहाँ लिखेंगे पुट ए इक्वल वन, यहाँ पर वन पुट करते हैं इस पूरी इक्वेशन में, ठीक है। तो यहाँ लिखेंगे अपन वन की power three, one square plus one और प्लस फाइव आ जाएगा एच दिस. ए की जगह पे क्या लिख दिया अपन ने वन, तो वन की पावर थ्री वन आ जाएगा, वन की पावर टू वन आ जाएगा और वन और plus five, five six seven eight, इसका आंसर आ जाएगा एट। थर्ड अपने को वैल्यू कैलकुलेट करनी थी A is equal to minus one के लिए, ठीक है। तो ए के प्लेस पे माइनस वन लिखते हैं, तो यहाँ पे लिखेंगे अपन minus one power three, minus one power two, minus one और प्लस फाइव। माइनस वन की पावर थ्री है तो माइनस की पावर जब भी ओड नंबर होती है तो आंसर किसमें आता है माइनस में, यानी कि माइनस वन आ जाएगा। माइनस वन की पावर टू है, इवन वैल्यू है स्क्वायर मतलब पावर में, ठीक है, तो आंसर आ जाएगा प्लस में वन। इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये बनेगा माइनस वन और ये बन जाएगा लास्ट वाली वैल्यू प्लस वन। तो माइनस वन से प्लस वन कैंसिल आउट हो गया और फाइव में से वन को सब्ट्रैक्ट करेंगे कितना आ जाएगा फोर, ये जाएगा इसका राइट आंसर। नेक्स्ट इसका फिफ्थ क्वेश्चन, इसका है पार्ट नंबर वन, इसको ऐड करना है, तीन वैल्यूज अपने पास में वन टू और थ्री, ठीक है। तो ऐड करने के लिए सबसे पहले कोमा का साइन हटा करके अपन प्लस का साइन लगाएंगे, यानी कि P multiply P minus Q, यहाँ पर प्लस, फिर Q multiply Q minus R, फिर प्लस और यहाँ से R multiply R minus P। क्या करा, सबसे पहले कोमा और एंड का साइन हटा करके क्या लगा दिया प्लस, ठीक है। अब ये ब्रैकेट लगा हुआ है तो इसका मतलब हो गया कि अपन इसको मल्टीप्लाई करना है, पहले तो सिंपल फॉर्म में कन्वर्ट करना है। तो ब्रैकेट हटाएंगे यानी कि p इंटू पी कितना हो गया पी स्क्वायर माइनस, यहाँ से मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा माइनस पी क्यू, यहाँ से मल्टीप्लाई करेंगे इसको तो ये आएगा प्लस का क्यू स्क्वायर और इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा minus Q R. Same process से इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा प्लस आर स्क्वायर, इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा माइनस का आर पी, ठीक है। अब अपन ढूंढेंगे लाइक टर्म्स, तो पी स्क्वायर इसके अलावा कहीं पर भी नहीं है, पी क्यू जो है इसके अलावा कहीं पर भी नहीं है, क्यू स्क्वायर इसके अलावा नहीं है कहीं पे भी, क्यू आर भी नहीं है, आर स्क्वायर नहीं है और आर पी भी नहीं है, यानी इसका जो राइट आंसर है वो ये आ जाएगा। बट अगर इसको अपन चाहें तो इसको थोड़ा सा स्टैंडर्ड फॉर्म में लिख सकते हैं किस तरीके से। देखो जो मैक्सिमम पावर इसको अपन पहले लिख लेंगे, जैसे कि पी स्क्वायर, फिर यहाँ पर लिखा हुआ है प्लस क्यू स्क्वायर, इसको पहले लिख लेंगे, फिर यहाँ लिखा हुआ है आर स्क्वायर तो प्लस आर स्क्वायर, उसके बाद में minus P Q minus Q R minus R P, minus P Q minus Q R minus R P. तो इस तरीके से इसको स्टैंडर्ड फॉर्म की फॉर्म में आंसर लिखेंगे, ठीक है। यहाँ तक इसका सेकंड पार्ट है, इनको ऐड करना है तो सबसे पहले अपन लिखेंगे two x Z minus X minus Y और एंड का साइन हटा करके लिख देंगे plus two Y Z minus Y minus X, ठीक है। अब ब्रैकेट ओपन करेंगे, मतलब इनको पहले मल्टीप्लाई करेंगे, तो टू एक्स जेड को, टू एक्स और जेड को जब मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा टू एक्स जेड, फिर यहाँ से क्या आएगा माइनस टू एक्स स्क्वायर, इसको पहले इससे मल्टीप्लाई करना है, फिर इसके बाद में इससे मल्टीप्लाई करेंगे, फिर उसके बाद में इससे मल्टीप्लाई करेंगे, माइनस टू एक्स वाई, ठीक है। ये जो एक वैल्यू थी ये तीनों से मल्टीप्लाई हो गई, सेम प्रोसेस यहाँ पर अप्लाई कर देंगे। तो यहाँ लिखेंगे अपन plus two Y Z minus two Y square minus two X Y. अब इसके बाद अपन ढूंढेंगे लाइक टर्म्स, ठीक है, मतलब कि जिसमें वैल्यू भी सेम हो, वेरिएबल भी सेम हो और उसकी पावर भी क्या होनी चाहिए, सेम होनी चाहिए। तो इसके अंदर टू एक्स जेड एक तो यहाँ पर है और इसके अलावा कहीं पर भी नहीं है, तो इसको वापस लिख देंगे अपन टू एक्स जेड। उसके बाद में टू एक्स स्क्वायर मतलब एक्स स्क्वायर भी नहीं है कहीं पे भी, तो ये हो जाएगा minus two X square minus two X Y, एक तो यहाँ पर है और एक माइनस टू एक्स वाई यहाँ पर है, मतलब दोनों में वेरिएबल भी सेम है, दोनों की पावर भी सेम है, तो ये आपस में एड या सब्ट्रैक्ट हो जाएंगे। तो माइनस टू और माइनस टू कितना हो जाएगा माइनस फोर एक्स वाई, ठीक है। टू वाई जेड अभी रिमेनिंग है तो टू वाई जेड और माइनस टू वाई स्क्वायर, ठीक है, ये हो जाएगा अपना राइट आंसर। नेक्स्ट इसका सी पार्ट, इसमें अपने को सब्ट्रैक्ट करना है, ठीक है। तो सबसे पहले इसमें लिखा हुआ है कि इसको सब्ट्रैक्ट करना है फ्रॉम this, यानी कि इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट करना है, तो सबसे पहले उसको लिखेंगे अपन, ठीक है ना। फ्रॉम के बाद जो लिखा होता है उसको लिखेंगे, तो क्या लिखेंगे फोर एल, जैसे कहीं पर लिखा होता है आ, कि five subtract five from three, तो अपन क्या लिखते हैं थ्री माइनस फाइव, मतलब कि जो फ्रॉम के बाद लिखा हुआ है उसको पहले लिखेंगे, फिर सब्ट्रैक्ट का साइन लगाएंगे माइनस का, ठीक है ना, सब्ट्रैक्ट के लिए, और फिर उसके बाद में फर्स्ट वाले वैल्यू को लिख देंगे। तो पहले लिखेंगे अपन टेन एल sorry four L bracket में ten N minus three M plus two L और सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं अपन तो फिर कैसे साइन लगा देंगे? माइनस का। और इस वाली वैल्यू को लिख देंगे एज this but यहाँ पे अपन लगाएँगे बिग ब्रैकेट इसको लिखेंगे थ्री एल फिर यहाँ से L minus four M plus five N अब सबसे पहले तो अपन ब्रैकेट ओपन करेंगे स्मॉल वाले, ठीक है? तो फोर एल को इससे मल्टीप्लाई करेंगे टेन एन से तो कितना हो जाएगा? फोर्टी एल एन ठीक है? उसके बाद यहाँ से इसको लिखेंगे तो माइनस फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व एल एम और प्लस टू फोर ज़ा एट एल स्क्वायर। यहाँ पर डिफरेंट साइन थे तो माइनस बन गया, सेम साइन है तो प्लस बन जाएगा। इसका साइन बाद में ओपन करेंगे ब्रैकेट को, पहले अपन स्मॉल ब्रैकेट को ओपन करेंगे। तो थ्री एल को एल से मल्टीप्लाई करेंगे तो three L square, three four ज़ा ट्वेल्व यानी कि माइनस ट्वेल्व एल एम और यहाँ से प्लस का फिफ्टीन एल एन, ठीक है। अब अपन बिग ब्रैकेट को ओपन करते हैं, तो जैसे ब्रैकेट ओपन करेंगे यहाँ पर माइनस का साइन है, ये अंदर वाले सारे साइन चेंज हो जाएँगे, ठीक है। Forty L N minus twelve L M plus eight L square, ये माइनस है ये प्लस है तो क्या आ जाएगा माइनस थ्री एल स्क्वायर, ये माइनस है ये भी माइनस है, सेम साइन मल्टीप्लाई में प्लस बन जाते हैं तो क्या बन जाएगा प्लस ट्वेल्व एल एम, ये डिफरेंट साइन है तो ये बनेगा माइनस फिफ्टीन एल एन। अब अपन ढूंढेंगे लाइक टर्म्स, ठीक है। तो एल एन एक तो यहाँ पर है और इसके अलावा एल एन है अपने पास में एक यहाँ पर, तो इसको वन टिक कर दिया। एल एम जो है यहाँ पर है, डबल टिक कर देते हैं, और एल एम यहाँ पर भी है, डबल टिक कर दिया। बट यहाँ पर वैल्यू भी सेम है और साइन ऑपोजिट है, तो ये तो डायरेक्ट हो जाएगा कैंसिल, ठीक है। और उसके बाद में एट एल स्क्वायर यहाँ पर है और थ्री एल स्क्वायर यहाँ पर है, मतलब ये दोनों भी क्या है लाइक टर्म है, एक लाइक टर्म तो हो गई कैंसिल, ठीक है। अब इनको सोल्व कर लेते हैं, तो फोर्टी में से फिफ्टीन को सब्ट्रैक्ट करेंगे कितना जाएगा ट्वेंटी फाइव एल एन, और एट में से थ्री को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो कितना आ जाएगा प्लस का फाइव एल स्क्वायर, ये जाएगा इसका राइट आंसर। क्लियर है यहाँ तक? नाउ इसका लास्ट क्वेश्चन है, ठीक है, डी पार्ट इसका। तो इसमें सब्ट्रैक्ट करना है अपने को किसमें से, इस पूरी वैल्यू को सब्ट्रैक्ट करना है फ्रॉम, ठीक है। तो सबसे पहले उसको लिखेंगे अपन, क्या लिखेंगे फोर सी ब्रैकेट में minus A plus B plus C. अब जिसको सब्ट्रैक्ट करना था इस पूरी वैल्यू को अपने को सब्ट्रैक्ट करना है इसमें से, तो उसको तो लिख दिया अपन ने पहले, उसके बाद में माइनस का साइन और इसको लिखेंगे अपन बिग ब्रैकेट में इस पूरी वैल्यू को क्या लिखेंगे थ्री ए ब्रैकेट में A plus B plus C फिर माइनस टू बी और A minus B plus C.
ठीक है, क्लियर है यहाँ तक। अब अपन इसके स्मॉल वाले ब्रैकेट को ओपन कर लेते हैं। यहाँ से इसको सोल्व करेंगे क्या आएगा, माइनस का फोर ए सी, यहाँ से आएगा प्लस फोर बी सी और यहाँ से आएगा प्लस फोर सी स्क्वायर। इसका जो स्मॉल ब्रैकेट था अपन ने ओपन कर लिया, ठीक है। बिग ब्रैकेट को बाद में ओपन करेंगे। यहाँ से मल्टीप्लाई करेंगे क्या आ जाएगा, थ्री ए स्क्वायर, यहाँ से आएगा अपने पास में three A B, one by one multiply कर रहे हैं, पहले इन दोनों को मल्टीप्लाई करा फिर इन दोनों को, ठीक है, फिर इसको यहाँ से लिखेंगे अपन प्लस थ्री ए सी। ये माइनस जब इससे मल्टीप्लाई हुआ तो माइनस का क्या आएगा, टू ए बी, यहाँ से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे आएगा प्लस टू बी स्क्वायर, और इसको जब इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा माइनस टू बी सी, ठीक है, और लगा देंगे बिग ब्रैकेट, यहाँ पे लिखा हुआ है लास्ट में minus two B C. Clear. अब इस वाले ब्रैकेट को अपन ओपन करते हैं तो यहाँ से लिखेंगे minus four A C four B C plus four C square minus three A square, यहाँ से ओपन करेंगे तो लिख इसको लिखेंगे माइनस थ्री ए बी, इसके साइन चेंज हो जाएंगे, ठीक है, प्लस है तो माइनस, माइनस है तो प्लस, इसका बनेगा माइनस थ्री ए सी, यहाँ से बन जाएगा प्लस टू ए बी, यहाँ पर माइनस टू बी स्क्वायर, और लास्ट वाली वैल्यू माइनस में और ये भी माइनस में, तो साइन चेंज होकर के क्या बन जाएगा प्लस, मतलब दोनों मल्टीप्लाई हो गया टू बी सी। अब अपन ढूंढेंगे इसमें लाइक टर्म्स। ए सी जो है एक तो यहाँ पर है ए इंटू सी और एक ए इंटू सी यहाँ पर है, तो माइनस फोर और माइनस थ्री, माइनस में एड हो जाएगी value minus seven A C आ जाएगा। इसके बाद में बी सी यहाँ पर है और इसके अलावा बी सी है अपने पास में एट the last, तो फोर प्लस में है वो टू भी प्लस में है, तो फोर और टू कितना हो गया plus six B into C. इसके बाद में फोर सी स्क्वायर, इसके अलावा कहीं पर भी नहीं है सी स्क्वायर, तो इसको लिख देंगे as this four C square. Three A square B नहीं है, मतलब ए स्क्वायर भी कहीं नहीं है, तो माइनस थ्री ए स्क्वायर लिख दिया। ए बी एक तो यहाँ पर है, ठीक है, और ए बी यहाँ पर भी है। टू में से थ्री को माइनस करेंगे कितना आ जाएगा माइनस का वन, माइनस वन लिखने की जरूरत नहीं, सिर्फ माइनस लिखेंगे और क्या लिख देंगे A B, minus A B, ठीक है। और एक लास्ट वाली वैल्यू बची है अपने पास में माइनस टू बी स्क्वायर, तो इसको यहाँ पे लिख देंगे माइनस टू बी स्क्वायर, ये जगह इसका राइट आंसर, ठीक है। तो इस वीडियो में अपन ने इसकी एक्सरसाइज 9.3 को कंप्लीट किया है, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, thanks for watching.